Hi Twelthees, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने consumer protection चैप्टर को कवर करेंगे और उसमें आज हम पढ़ने वाले हैं three tier redressal machinery under the consumer protection act. आखिर ये भला है क्या? देखो, consumer protection एक्ट ने गाइस हमें तीन टायर रिड्रेसल डिस्प्यूट सिस्टम दिया जिसके अंदर हम जाकर अपनी कंप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि अगर हमें हम एज अ कंज्यूमर किसी भी चीज़ से सेटिस्फाई नहीं है, हमें कुछ प्रॉब्लम हुई है किसी प्रोडक्ट से, कोई धोखाधड़ी हुई है हमारे साथ, किसी कंपनी ने हमारे साथ धोखाधड़ी करी, महँगी चीज़ गलत चीज़ हमें बेच दी, तो हम कहाँ जाएं? तो हमें consumer protection एक्ट के अंदर तीन जगह दी गई है जहाँ पर हम जा सकते हैं। लेकिन वो क्या है उसके बारे में चीज़ें आज हम पढ़ेंगे। देखो, सबसे पहले गाइज हमें जो डिस्प्यूट रिड्रेसल फॉरम दिए गई तीन थी, जिसका फर्स्ट नेम है डिस्ट्रिक्ट फॉरम, जिसको अगर हम पढ़ें तो district consumer dispute redressal forum कहते हैं, लेकिन शॉर्ट फॉर्म क्या है? डिस्ट्रिक्ट फॉरम है। ठीक है, यानी कि हर एक स्टेट में गाइस बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट होती हैं, तो यहाँ पर भी डिस्ट्रिक्ट फॉरम, हर एक स्टेट के अंदर बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट है ना, तो उसके अंदर डिस्ट्रिक्ट फॉरम बनाई जाती हैं। टोटल इंडिया में 610 गाइस डिस्ट्रिक्ट फॉरम है, यानी कि 610 टोटल फॉरम है। ठीक है, जो कि कौन बनाता है? स्टेट गवर्नमेंट बनाती है। ठीक है, राइट। और इसमें गाइस हमारे पास एक प्रेसिडेंट होना चाहिए और दो मेंबर होने चाहिए, जिनमें से एक वुमेन होनी चाहिए। ठीक है, दो मेंबर्स में एक वुमेन होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए एक वुमेन? क्योंकि एज अ वुमेन जब आप शिकायत लेके जाते हो, कंप्लेन लेके जाते हो, तो आप एक औरत के सामने रख सकते हो, इसलिए, राइट। अब डिस्ट्रिक्ट फॉरम में गाइस जो थे वो 20 लाख तक के मामले आते हैं, यानी कि एक पर्सन है जिसको प्रॉब्लम हुई और उसकी प्रॉब्लम सिर्फ 10 रुपए की है, उसने कंप्लेन कितने की दाखिल करी? 10 रुपए की। तो अक्सर ऐसा होता है कि जब हमारे बहुत छोटे मामले होते हैं, बहुत छोटे अमाउंट के होते हैं, तो हम कंप्लेन नहीं करते, लेकिन ऐसा नहीं है। एक रुपये से लेकर गाइस अगर कोई भी दिक्कत आती है तो हमें कंप्लेन करनी चाहिए एज अ रिस्पॉन्सिबल कंज्यूमर। ठीक है ना। तो यहाँ पर 20 लाख रुपए तक के मामले आते हैं, यानी कि वो क्लेम जिनका क्लेम 20 लाख तक है, जिनकी आप चार्जेस कह सकते हो, जो भी कंज्यूमर चार्जेस लगा रहे हैं वो 20 लाख तक का है, तो आप डिस्ट्रिक्ट फॉरम में जाते हो। ठीक है, इसी तरीके से हर एक डिस्ट्रिक्ट फॉरम के ऊपर स्टेट भी होता है, है ना। जैसे दिल्ली स्टेट है, यूपी है, महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, इसी तरीके से स्टेट कमीशन भी बना। फुल नेम क्या होगा इसका? State consumer dispute redressal forum. ठीक है, अब इसको कौन बनाता है? इसको स्टेट गवर्नमेंट। डिस्ट्रिक्ट को भी स्टेट गवर्नमेंट बनाता है, स्टेट कमीशन को भी स्टेट गवर्नमेंट बनाता है। डिस्ट्रिक्ट की तरह इसमें भी उतने लोग चाहिए, एक प्रेसिडेंट, दो अदर मेंबर, जिसमें से एक वुमेन होनी चाहिए।
इसमें जो मामले आते हैं गाइस वो 20 लाख रुपए से 1 करोड़ तक के आते हैं। यानी कि अगर इस बंदे की दिक्कत, इसने केस 21 लाख का करा है तो ये कहाँ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट फॉरम में नहीं, इसे जाना पड़ेगा स्टेट कमीशन के पास, जहां पर 20 लाख रुपए से ज़्यादा के मामले आते हैं। इसके बाद आते हैं गाइस नेशनल कमीशन। नेशनल यानी कि जो नेशन के ऊपर, मतलब नेशन की जो कमीशन बनाई गई है, नेशन के ऊपर बोल रही हूँ, नेशन की जो कमीशन बनाई गई है। अब देखो नेशनल कमीशन को हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है। कौन बनाते हैं? Central government. सेंट्रल गवर्नमेंट कहाँ होती है गाइस? दिल्ली में है, ठीक है। इसका ऑफिस भी ना दिल्ली में सीपी में ही है नेशनल कमीशन का, ठीक है। कभी आना घुमाऊंगी वहाँ पर। नेशनल कमीशन कौन बनाता है गाइस? सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है। State, state government, district, state government, ठीक है। इसमें ज़्यादा लोग चाहिए। इसमें एक प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट तो एक ही होता है ना, लेकिन मेंबर दो की जगह चार हो जाएंगे। चार में से एक लेडी होनी चाहिए भाई, एक वुमेन होनी चाहिए। तो ये तो इसमें मेंबर्स हो गए। इसमें गाइस जो केस आते हैं वो एक करोड़ रुपए के ज़्यादा के होने चाहिए। यानी कि जब बहुत बड़ा बड़ा कंप्लेन करी जाती है, बहुत बड़ा बड़ा कह रही हूँ, बहुत बड़ी बड़ी कंप्लेन करी जाती है जिसके मामले दो करोड़ दस करोड़ के होते हैं, तो उन्हें कहाँ जाना होता है? नेशनल कमीशन में। वो यहाँ नहीं आएंगे, यहाँ नहीं आएंगे, वो कहाँ जाएंगे? नेशनल कमीशन में। सो ये आपको अमाउंट अच्छी तरीके से याद रखने हैं, क्यों? क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ पर बीस लाख तक के केस, बीस लाख से एक करोड़ और एक करोड़ से ज़्यादा नेशनल कमीशन में आते हैं, ठीक है। इतना क्लियर है। अब गाइस देखो 610 डिस्ट्रिक्ट फॉर्म थी, 35 आपकी स्टेट कमीशन है। नेशनल कमीशन कितनी होगी? दिमाग लगाओ, कितने नेशन है हमारे देश में? सिर्फ एक नेशन है हमारा, और इसलिए नेशनल कमीशन में सिर्फ एक होती है। अब गाइस जब भी आप डिस्ट्रिक्ट फॉरम में आते हो एंड ये अगर पर्सन आया डिस्ट्रिक्ट फॉरम में अपने कितने का भी केस लेके और ही इज़ नॉट सेटिस्फाइड, जो रिजल्ट आया, देखो जो भी जब भी हम कंप्लेन करते हैं तो उसके ऊपर कार्रवाई की जाती है, सैंपल टेस्टिंग ये सब चीज़ें, और उसके बाद उसके ऊपर जो भी प्रेसिडेंट है वो अपना रिजल्ट सुनाते हैं। If you are not satisfied with the order, आप नहीं सेटिस्फाइड हो रहे तो आप अपना केस लेकर कहाँ जा सकते हो? स्टेट कमीशन के पास कि भाई हम डिस्ट्रिक्ट से सेटिस्फाइड नहीं हैं, राइट। लेकिन कितने दिन के अंदर? थर्टी डेज के अंदर। जब भी आपके पास ऑर्डर आया, जब भी आपके पास रिजल्ट आया, आप उसके तीस दिन के अंदर, जैसे कॉलेज में एडमिशन लेना होता है ना टाइम लिमिट के अंदर, ऐसे ही यहाँ पर भी हमें तीस दिन के अंदर स्टेट कमीशन के पास जाके आप अपनी दोबारा से कंप्लेंट दाखिल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद जब आप स्टेट वाले किससे सेटिस्फाई अगर नहीं हो तो आप क्या कर सकते हो, स्टेट वाले वाले कंप्लेंट को लेकर आप नेशनल के पास जा सकते हो। लेकिन कब? तीस दिन के अंदर। जब स्टेट का ऑर्डर आया स्टेट कमीशन का, यू आर नॉट सेटिस्फाइड, कोई बात नहीं, जाओ आगे नेशनल वाले के पास।
नेशनल वाले का भी रिजल्ट आया and you are again not satisfied, कहते हैं कि क्या है। तो अब आप नेशनल के बाद कहाँ जा सकते हो? सुप्रीम कोर्ट। कहाँ जा सकते हो? Supreme court. ये सिंपल वैसे ही है गाइस, जैसे नॉर्मल केसेस होते हैं तो हमारे नॉर्मल केस होते हैं तो हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट। ऐसे ही यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट से सेटिस्फाई नहीं है तो स्टेट, स्टेट से नहीं है तो नेशनल, नेशनल से नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट। लेकिन टाइम लिमिट कितनी है? सब में थर्टी डेज है, ठीक है। आपको इसे अच्छी तरीके से याद करना है गाइस, मेंबर्स को लेके याद करना है। One plus two, one plus two, one plus four, one should be a women होनी चाहिए। बीस लाख तक के मामले, बीस लाख से एक करोड़ और एक करोड़ से ज़्यादा के मामले, या फिर कोई भी फॉरवर्ड जो भी, अ, अ, केसेस होते हैं वो आते हैं, अदरवाइज अमाउंट के बेसिस पर आते हैं। तो आपको ये भी ध्यान रखना है, डेज याद रखने हैं। और बस यही है इस चीज़ में, अच्छी तरीके से समझना है इस टॉपिक को गाइस, क्योंकि एग्जाम में ये आता है। और अगर आपको ये वीडियो गाइस समझ आई है, पसंद आई है, तो इस वीडियो को please like and share comment ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और यस, आप अपनी डाउट मेरे से यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। Thank you.